नमस्कार, मैं नाजमीन खान, आप देख रहे हैं SPN9news. लगातार पूरे देश में नागरिकता संशोधन कानून को लेकर विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। हर तरफ यही नारा लगते हुए दिखाई दे रहा है कि नागरिकता संशोधन बिल को नहीं लाना, इसमें भारत की नागरिकता को भी खतरा होगा, भारत के मुसलमानों को भी खतरा होगा। लगातार इसका विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। सबसे पहले असम में इसका प्रदर्शन देखने को मिला, जहां ये हिंसात्मक रूप ले लिया था और जहां पर ममता बनर्जी हैं, उनके राज में ये प्रदर्शन लगातार देखने को मिला और इसे उग्र बनाने के लिए ममता बनर्जी लगातार कोशिश करती रही। देखा जा रहा है कि असम में अभी भी विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है और यही विरोध प्रदर्शन चलते चलते तमिलनाडु, दिल्ली हर जगह फैल गया है और हर जगह देखा जा रहा है नागरिकता संशोधन बिल के खिलाफ हर कोई अपने आप को सामने लेकर आया है और इसका विरोध करता हुआ नजर आ रहा है। और जामिया मिलिया इस्लामिया में ये प्रदर्शन शांतिपूर्ण तरीके से चल रहा था, लेकिन कुछ गुंडाई उसमें घुसे और ये हिंसात्मक रूप ले लिया और काफ़ी कुछ हिंसा देखने को मिली। लाइब्रेरी में पुलिसकर्मी उस वहाँ पर घुसकर छात्रों को पीटने लगे। ये भी देखने लगा कि कैंपस में बिना मर्जी के, बिना अनुमति के पुलिसकर्मी वहाँ पर घुस गए थे और जामिया मिलिया इस्लामिया में हुड़दंग मचाया गया और पूरी तरह से हफरा तफरी मच गई। और उसी सिलसिले में सभी विपक्ष छात्राओं का समर्थन करने के लिए, छात्र का समर्थन करने के लिए, जामिया मिलिया इस्लामिया का समर्थन करने के लिए विपक्ष सामने आया और मीडिया के सामने खुलकर बोला और कहा कि इस बिल के तहत पूरे देश में हिंसात्मक बढ़ता जा रहा है, विरोध देखा जा रहा है, लगातार जनता इसका विरोध कर रही है, लेकिन बीजेपी सरकार इस पर अड़ी हुई है और ना ही अपने फैसले को बदलने के लिए तैयार है। आपको बता दें, इससे पहले प्रियंका गांधी वाड्रा इंडिया गेट पर दो घंटे के लिए शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन करती रही और जामिया मिलिया इस्लामिया के स्टूडेंट के समर्थन में वो बोलती हुई नजर आई और उन्होंने मीडिया से जब वो रूबरू हुई तो उन्होंने यही कहा कि पुलिसकर्मियों ने जो किया है वो गुंडे राज की तरह किया है और देखने को मिला है जहां पुलिस हर किसी की सेफ्टी के लिए होती है, वहीं पुलिसकर्मी उन छात्रों के साथ ऐसी हरकतें कर रहे थे, मारपीट चल रही थी। जामिया मिलिया इस्लामिया बिना अनुमति के कैंपस में घुस गए और उसके बाद लाइब्रेरी में घुसे और आंसू गैस के गोले दागे गए, लाठियां चार्ज हुई, लड़कियों को मारा गया और काफ़ी बच्चों को ज़ख्मी किया गया और काफ़ी हिंसात्मक रूप देखने को मिला। उसके बाद बीते दिन सोनिया गांधी का भी ये बयान सामने आया और ये देखने को मिला कि सोनिया गांधी समेत बारह अलग विपक्षी नेता हैं, उनके साथ मिलकर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद भवन पहुंचे और उनसे मुलाकात की और नागरिकता संशोधन बिल में चर्चा करने के लिए, इस फैसले को ना लाने के लिए और इसका लगातार विरोध कर रही और हिंसात्मक रूप को रोकने के लिए सोनिया गांधी समेत ये बारह नेता गए थे, जिसमें से कपिल सिब्बल भी मौजूद थे, समाजवादी पार्टी के कुछ नेता मौजूद थे और पी चिदम्बरम भी मौजूद थे और सोनिया गांधी खुद मौजूद थी और उन्होंने राष्ट्रपति से मुलाकात भी की और उसके बाद राष्ट्रपति भवन के बाहर जब उन्होंने जनता से रूबरू हुई, उन्होंने तो यही सवाल किया बीजेपी सरकार को लेकर कि उनका गुंडा राज चल रहा है, पुलिसकर्मी छात्रों पर हिंसात्मक रूप से प्रदर्शन कर रहे हैं, उन पर लाठी चार्ज कर रहे हैं। और यहाँ सोनिया गांधी ये भी कहती हुई नज़र आई कि लगातार भारत में लोकतंत्र है, लेकिन बीजेपी सरकार लोकतंत्र को ख़त्म करती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पर छात्रों की जो खुलकर वो सामने बोलने वाले हैं, उनकी इस विचारधारा को ख़त्म करती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पर छात्रों को बोलने नहीं दे रही है, उन पर लाठी चार्ज कर रही है, पुलिस की ऐसी बर्बरता देखने को मिल रही है। ये बीजेपी राज में ही हो सकता है और लगातार बीजेपी पर तंज कसती हुई भी नज़र आ रही हैं सोनिया गांधी। और यहाँ पर सोनिया गांधी ने बीजेपी पर कटाक्ष किया है कि बीजेपी राज में ही ऐसा देखने को मिला है जहाँ पर जनता खुलकर अपना मत नहीं रख पाती है और जहाँ छात्र भी कहीं डरे सहमे से दिखाई दे रहे हैं और इसका विरोध भी कर रहे हैं, लेकिन बीजेपी सरकार पे कान पे जू नहीं रेंग रही, वो लगातार अपनी इस बात पर अड़ी हुई और सोनिया गांधी और लगातार वो भी यही कोशिश में लगी हुई है और उनके साथ विपक्षी नेता जितने भी थे उन्होंने राष्ट्रपति से मुलाकात कर कर नागरिकता संशोधन कानून को लेकर विचार विमर्श किया और कहा कि इस पर दोबारा से फैसला किया जाए और इस बिल के साथ साथ जनता को काफ़ी नुकसान हो रहा है, भारत की नागरिकता पर काफ़ी सवाल खड़े किए जा रहे हैं और ये भी कहती हुई नज़र आ रही है कि छात्रों के साथ गलत हुआ, किस तरीके से उनके बाल घस पकड़कर घसीटे गए, उन्हें मारा गया, पीटा गया। एक कैंपस में ऐसा हिंसात्मक रूप देखा गया जहां शांतिपूर्ण तरीके से बच्चे अपना प्रदर्शन कर रहे थे, वहीं ऐसा उग्र व्यवहार देखना पुलिस कर्मियों की तरफ से और बीजेपी सरकार की तरफ से इस राज में ये सरासर गलत है और सरकार को उन छात्रों की बात को सुनना चाहिए और विपक्ष लगातार इसी कोशिश में लगी हुई है कि इस बिल को बदला जा सके और इस बिल को ना लाया जा सके। राज्यसभा में जिस ये बिल पास हुआ उसके बाद लगातार इसके विरोध में सभी उतरते हुए देखे गए। सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, समाजवादी पार्टी के मायावती, सभी इसका विरोध प्रदर्शन लगातार कर रहे थे और छात्र छात्राओं का समर्थन करते हुए भी वो देखे जा रहे थे। अभी के लिए बस इतना ही, बाकी की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9 news.